मेरा इतना ही है कि क्या नरेंद्र मोदी जी के काल में, क्या इस देश में सांस्कृतिक पुनर्जागरण हुआ है या नहीं? चाहे वो काशी कॉरिडोर हो, चाहे वो महाकाल का मंदिर हो, चाहे वो आप वैष्णो देवी चले जाइए, चाहे आप रोड्स देख लीजिए, चाहे आप एयरपोर्ट्स देख लीजिए, चाहे आप देख लीजिए जितने स्कीम है वो कहां कहां किसके किसके पास जा रहे हैं, लाभ किसको किसको पहुंच रहा है। और योग दिवस अंतरराष्ट्रीय स्तर पर, मिलेट्स ईयर अंतरराष्ट्रीय स्तर पर, कहीं ना कहीं जहां कुछ अच्छा हुआ है, और अयोध्या में राम मंदिर जो बन रहा है वो कितने कितने दशकों से या कहूं कितने सेंचुरी से लोग इस देश में वेट कर रहे हैं, कुछ पुनर्जागरण हुआ है या राजनीति में ये भी धुल जाएगा?
नाविका जी देखिए, देश का प्रधानमंत्री, देश की सरकार अगर देश की संस्कृति, सभ्यता और संस्कारों के को बढ़ावा देती है तो इसकी सराहना की जानी चाहिए, इसमें क्या प्रॉब्लम है। लेकिन सवाल ये नहीं है कि पुनर्जागरण हो रहा नहीं हो रहा, सवाल ये है जिस तरह से sudhanshu trivedi जी और BJP जिस तरह से इसको प्रचारित कर रही है, तो मेरे मैं बहुत देर से सुन रहा था sudhanshu trivedi जी को, बहुत आदर के साथ कहना चाहता हूँ, बड़े विद्वान प्रवक्ता हैं और भगवान की कृपा से, मोदी जी की कृपा से, BJP के सहयोग से वो संसद के सदस्य भी हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, ये श्रीमद् भागवत गीता कब लिखी गई? ये उपनिषद कब लिखे गए? ये रामायण कब लिखी गई? ये तुलसीदास जी ने श्री रामचरित मानस कब लिखी? मीरा ने कृष्ण के उस प्रेम में डूब करके पद कब गाए? रसखान ने कब कहा मानस हो तो वही रसखान बसो नित ने बसो नित आ, मानस हो तो वही रसखान बसो नित नंद की धेनु मझारन, जो पशु हो तो कहा बसु मेरो चरो। आ, मैं मेरा इस मैं मुझे प्रॉब्लम हो रही थोड़ी सी। आ, बसो नित नंद की धेनु मझारन, जो पशु हो तो कहा बसु मेरो चरो नित नंद की धेनु मझारन, ये कब लिखा गया? रविदास जी कब हुए? तो जिस देश में विश्व बंधुत्व का, हाँ गांव के ग्वारण, हाँ ठीक है, thank you, मुझे मैं उसको भूल रहा था। अब मुझे बताइए सुधांशु जी कि उन्नीस सौ अस्सी में तो BJP का जन्म हुआ, 1925 में संघ बना, विश्व हिंदू परिषद उन्नीस सौ चौसठ पैंसठ में उसका जन्म हुआ।
सर
तो भारत जो है, चलिए चाणक्य ने भारत की कल्पना कब की? तो इसका मतलब भारत पहले था, शास्त्र लिखे गए भारत था, उपनिषद लिखे गए भारत था, वेदव्यास ने तमाम शास्त्रों की रचना की, पुराणों की रचना की, उपनिषदों की रचना की, श्रीमद् भगवत गीता की रचना की, तमाम शास्त्र, दर्शन, सांख्य सब लिखे गए, इसका मतलब भारत था। तो भारत की ये संस्कृति BJP के आने के बाद आई क्या? मेरा सवाल ये है, भारत के प्रधानमंत्री जी, अगर भारत के प्रधानमंत्री, भारत की सरकार अगर हमारी संस्कृति को बढ़ावा देती है तो हमें तो खुश होनी चाहिए, हम खुश हैं, हमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन अफसोस तब होता है नाविका जी जब सुधांशु जी जैसा प्रवक्ता ऐसा कहने का प्रयास करते हैं, ऐसा कहने का प्रयास करते हैं कि जैसे 2014 के बाद ही भारत बन रहा है, जैसे 2014 के बाद मोदी जी के आने के बाद भारत बना। भाई सोमनाथ के मंदिर का जीर्णोद्धार कब हुआ? पंडित नेहरू जब प्रधानमंत्री थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल गृह मंत्री थे। अब राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, हम, हम, हम सुप्रीम कोर्ट के आदेश से हो रहा है, लेकिन सरकार अगर उसमें मदद कर रही है तो हम उसका, उसका धन्यवाद अदा करते हैं। लेकिन आप ये कहने की कोशिश मत करो, क्या भगीरथ गंगा BJP के राज में लाए? क्या गंगा जमुना सरस्वती, क्या कुंभ का मेला BJP के राज में लगना शुरू हुआ?
आवाज बहुत भरभरा साफ नहीं।
अरे आदि काल से भारत की संस्कृति सभ्यता पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में जानी जाती है।
चलिए, बहुत सवाल उठाए, बहुत सवाल उठाए Acharya Pramod Krishnam.
स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में भाषण जब दिया तब मोदी जी प्रधानमंत्री थे क्या? तो मेरा कहने का मतलब है आप जो काम करना चाहते हैं करिए, लेकिन आप ऐसा संदेश देने की कोशिश मत करिए कि जैसे देश जो है, भारत जो है वो 2014 के बाद बना।
आचार्य जी ने बहुत सारे सवाल उठाए कि क्या भारत की संस्कृति का जन्म 2014 के बाद हुआ। विवेक साइलस जी, अवनिजेश जी, मैं आपके पास आ रही हूं, लेकिन तीन वर्सेस वन है तो सुधांशु जी का जवाब ले लूं पहले।
मैं जवाब दे सकता हूं नाविका जी?
बिल्कुल।
देखिए, आचार्य जी ने बहुत अच्छी बात कही, आचार्य जी ने बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने रसखान का जिक्र किया। मैं दर्शकों के संज्ञान के लिए बता देना चाहता हूं, उनका पूरा नाम था सैयद इब्राहिम रसखान। काबुल में पैदा हुए थे, मृत्यु हुई वृंदावन में जाके, और कृष्ण भक्ति के सबसे बड़े कवियों में माने गए। जो कविता बोली है ना आचार्य जी ने, उसका अर्थ जानते क्या है? उन्होंने कहा मेरा अगला जन्म हो, मुस्लिम होके कहा अगला जन्म हो, अगर मनुष्य के रूप में हो तो कहा हो? ग्वाल बालों के बीच में, जिसके बीच में भगवान कृष्ण खेलते थे। पशु के रूप में हो तो उन गायों के बीच में जिसे नंद बाबा चराने जाते थे। मानुष हो तो वही रसखान बसों ब्रज गोकुल गांव के ग्वारन, और जो पशु हो तो कहा बस मेरो चरो नित नंद की धेनु मजारन। आगे क्या कहा? पाहन हूं तो वही गिरी को, यानी पत्थर बनू तो उस पर्वत के जो धरो कर छत्र पुरंदर धारण, जिसे अपनी उंगली पर धारण किया था। और यदि पक्षी बनू जो खग हो तो बसेरो करो कहूं कालिंद कूल कदम की डार, तो जमुना के तट पर एक वृक्ष रूप में। मैं ईमानदारी से कहता हूं, दिल पे हाथ रख के कहिए आचार्य जी, अगर आज कोई मुस्लिम ये कह दे कि मेरा पुनर्जन्म होना चाहिए और कृष्ण जी के ग्वाल बालों और उनके बीच में, यह बताइए सर तन से जुदा का फतवा जारी हो जाएगा कि नहीं?
बसेरो करो कदम्ब की डारन।
मैं करोड़ों दर्शकों के ऊपर पूछता हूं, आज रसखान होते तो फतवा जारी हो गया होता कि नहीं, और दो चार सर फिरे दस बीस करोड़ का इनाम भी रख दिए होते।
आ,
बस यही अंतर आ गया है। चलिए, रसखान तो हुए 500 साल पहले, मैं तो 50 साल पहले की बात गा पा रहा हूं। बड़ा फेमस हिंदी फिल्मों का भजन है, मन तड़पत हरि दर्शन को आज, मोरे तोरे बिन बिगड़े सगड़े काज। ये किसने गाया? मोहम्मद रफी ने।
लिखा किसने? शकील बदायूनी ने। संगीत दिया नौशाद अली ने। मैं कहता हूं सर 50 साल पहले की बात है, तभी देश सेकुलर नहीं था ना, सेकुलर 76 में हुआ। आज कोई मुस्लिम ये लिख दे भजन मन तड़पद, अभी उसको तड़पा तड़पा के मारने के लिए लोग आ जाएंगे कि नहीं? ये परिवर्तन के कारण ही लोगों में वह प्रतिक्रिया आई है मान्यवर। जब से देश सेकुलर हुआ है, इसकी महान संस्कृति को जितनी क्षति सेकुलर वर्ल्ड के राजनीतिक दुरुपयोग ने पहुंचाई है, उतनी और किसी ने नहीं पहुंचाई है।
नाविका जी मुझे थोड़ा सा टाइम दीजिएगा, 20-25 सेकंड दीजिएगा प्लीज। नाविका जी प्लीज।
मैं, मैं आ रही।